Come to the next very interested topic जिसमें आपको quotes याद रखने पड़ेंगे ठीक है, quotes आपको सारे याद नहीं रखने है अब मैं आप से बात करने वाला हूँ coding की, किसकी बात करने वाला हूँ coding की बात करने वाला हूँ CNC part programming ठीक है, अब जो मैं आपको topic बढ़ाने वाला हूँ काफी interested topic है लेकिन आपने इसमें कभी गोर नहीं किया सरी इतना भी interested होता है, बहुत अच्छा topic है इस subject का सबसे easy topic यही है that is CNC part programming CNC part programming ठीक है, तो हम programming करने वाले अभी देखिये, without any computer ठीक है, सिरफ हम paper पर ही programming कर देंगे और same programming आपकी use में आती है CNC machine में किसमें use में आती है, CNC machines में use में आती है तो इसमें हम क्या करते है, codes use में लेते है किसको use में लेते है, codes को use में लेते है और जो codes होते है, वो दो type के होते है कितने type ही होते है, दो type के codes होते है first code होता है आपका G code first code क्या होता है, आपका G code होता है और जो next code होता है उसे हम कहते है M codes उसे हम क्या कहते है M codes कहते है तो अगर हम बात करते है G codes की तो G codes होता है ठीक है ध्यान से बढ़ेंगे इसको second होता है आपका M codes second क्या होता है M codes तो आपने अगर कभी भी book में देखा हो तो आपको दो code ही मिलते हैं एक तो G से start होने वाले और एक M से start होने वाले ठीक है mainly जो code होते हैं आपके CNC part programming में जो role play करते हैं अपना majorly that is G code and M code अब देखिए ध्यान से इसको पढ़िए G code क्या होता है G code का जो function होता है वो primary function होता है क्या function होता है primary function ठीक है और primary function में देखिए क्या क्या आता है primary function में आता है आपका feed axis motion feed axis motion आप इसमें क्या करते हो feed axis motion को या फिर coordinate axis motion को क्या करते हो control करते हो क्या करते हो control करते हो ठीके, G-Code से आप apply कर सकते हो canned cycle, क्या apply कर सकते हो, canned cycle, canned cycle भी जो apply होती है, उसकी बात हम करने वाले हैं, canned cycle जो हम apply करते हैं, वो हम करते हैं with the help of the G-Code, with the help of the G-Code, तो पहला function के G-Code का, that is the coordinate axis motion और feed axis motion को control करना, आपको बताना कि tool किस direction में जाना चाहिए, वो कौन करेगा, आपका, किस direction में tool का movement होना चाहिए, और किस direction में आपके workpiece का movement होना चाहिए, ये बताता है G-Code, ये कौन बताता है G-Code, the function of the G-Code is coordinate axis motion and the canned cycle, coordinate axis motion and the canned cycle, और इसके साथ साथ एक इसका और function होता है, that is your cutter radius compensation, that is your cutter radius compensation, जो भी primary function होते हैं, इसके अलावा भी और function होते हैं, इसके अलावा भी और function होते हैं, जिनमें हम dimensions की system का selection करते हैं, metric system का selection करते हैं, हम क्या करते हैं, inch system का selection करते हैं, तो वो भी system होते हैं आपके, ठीके, उन systems का भी हम यहाँ पर selection कर सकते हैं, with the help of the G-Code, कि आपने जो dimensioning use में ली है, वो आपने metric system में ली है, या फिर inch system में ली है, M-codes का होते है, M-codes का function होता है miscellaneous function miscellaneous function का मतलब होता है कि spindle को on या off करना spindle को on या off करना, ठीक है spindle की speed का selection करना उसके बाद अगर हम बात करते है coolant की, तो coolant को on या off करना coolant को on या off करना program को program को stop करना programming को क्या करना स्टॉप करना अगर हम बात करते हैं स्पिंडल की कुलेंट की प्रोग्रामिंग की इसके साथ इसका एक और function होता है इसका function होता है टूल का selection करना टूल चेंज और टूल selection का ठीक है तो यह थोड़ा बहुत आपको आइडिया लग गया होगा कि जी कोर्स में जो भी कोर्स आने वाले हैं उनका function क्या होगा इस वी रिलेटेट टूदा primary function इस वी रिलेटेट टूदा primary function और मिसेलनेस का क्या function होगा मिसेलनेस का function होगा different different function for example coolant को on करना कौन सा coolant आप यूज में लेने वाले हो कौन सा tool आप यूज में लेने वाले हो spindle को on करना spindle को off करना spindle की speed का selection करना 500 rpm 300 rpm 200 rpm so these will become under your m-codes this will become under your m-codes तो यह दो different types के code होते हैं यह दो different types के code होते हैं सबसे पहले मैं लेके चलूँगा g-codes आपको धीरे-दीरे सबी चीज़े पढ़नी है और यहीं पर याद करने की कोशिश करनी हैं यहीं पर आपको क्या करना है याद करने की कोशिश करनी है सबसे पहले अभी में लेने वाला हूँ G-Code क्या लेने वाला हूँ G-Code तो सबसे पहले अब हम पढ़ने वाले हैं G-Code क्या पढ़ने वाले हैं G-Code पढ़ने वाले हैं देखिए ध्यान से पढ़ना है इन सभी Codes को जो आपका सबसे पहला Codes है that is your G-Codes ठीक है जी कोड में जो आपका सबसे पहला कोड में आपको बताने वाला हूँ आप first number डाल दीजेगा first number आपका कोड है G90 and G91 इसको ध्यान से समझना है first जो कोड है आपका वो है आपका G90 और G91 यह जो आपका G90 कोड होता है it will be used for the absolute positioning it will be used for the absolute positioning अभी समझा जाएगा आपको इसका मतलब क्या है absolute positioning absolute positioning clear है बिल्कुल हाँ सर बिल्कुल clear absolute positioning ठीक है अगर हम बात करते हैं अगर हम बात करते हैं G91 की किसकी G91 की तो जो G91 होगा it will be incremental it will be incremental positioning incremental positioning absolute मतलब absolute data लेगा incremental मतलब incremental data लेगा अब इसको सर समझें कैसे देखिए कैसे समझना इसको मैं एक example लेता हूँ क्या लेता हूँ एक example लेता हूँ और मैं एक point define करता हूँ any arbitrary point कोई भी आप point define कर सकते हो that point is 2,3 that point is 2,3 अब देखिए अब देखिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पर सबसे पहले g90 code use में लेता हूँ किसको use में लेता हूँ g90 तो मैं देखिए आप क्या लिखता हूँ 2,3 का मतलब है कि x की value initial क्या है 2 और y की value क्या है 3 x की value क्या है 2 और y की value क्या है 3 अब मैं कौन सा code use में ले रहा हूँ जी 90 कोड यूज में ले रहा हूं तो देखिए जी 90 कोड कैसे यूज में लेना है जी 90 ठीक है उसके बाद आप लिख लीजिए X4 Y4 end of block X4 Y4 end of block जी 90 का मतलब क्या होता है absolute value absolute value का मतलब होता है कि यहां पर जो आपने values put की है X4 Y की these are the absolute value of the position of the tool these are the absolute value of the position of the tool मतलब अगर ये initial position है तो final position क्या होगी बताइए final position होगी आपके 4,4 यदि इस same code को मैं G91 से apply करता हूँ G91 मतलब क्या होता है incremental और incremental में देखे मैं same apply करता हूँ तो देखे क्या होगा X4 Y4 end of block मतलब G91 का मतलब क्या होता है increment तो मतलब X में कितना increment होगा 4 Y में कितना increment होगा 4 X पहले कितना था 2 तो 2 में increment कितना होगा? 4 का y पहले कितने था? 3 और 3 में कितना increment होगा? 4 का तो जो final position होगी तो जो final position होगी तो वो क्या होगी? वो ही आपकी 2 प्लस 4 6 3 प्लस 4 7 जब आप G91 code use में लोगे तो जो previous position होगी उसमें increment होगा उसमें क्या होगा? increment होगा तो previous position थी 2 उसमें increment होगा 4 का तो ये होगया 6 previous position थी y में 3 तो उसमें increment होगा 4 का तो ये कितना होगया? 7 तो increment में क्या होता है? x और y की value में increment होगा x और y की value में increment होगा और absolute में क्या होता है? वो उसी position पर चले जाएंगे जो position आपने दे रखी है जो position आपने दे रखी है तो अब ये चीज आपको समझ आ गई होगी अब मैं आपको एक question यहीं देता हूँ आपको मैं ये question देता हूँ कि आपने point बता रखा है 2 and 3 point क्या बता रखा है? 2 and 3 बता रखा है आपने मालनों को एक point बता रखा है 2,3 और आपको इस point को लेकर जाना है say for example इस final position पर 4,4 और आपको use में लेना है G91 code कौन सा code use में लेना है? G91 तो देखिए G91 का मतलब क्या होता है? increment incremental positioning G91 का मतलब क्या होता है? incremental positioning तो जब हम इसमें देखेंगे तो यहाँ पर increment कितना हो रहा है? यहाँ पर increment कितना हो रहा है? तो देखिए जब आप G91 code use में लोगे तो क्या लिखना पड़ेगा आपको X X में कितना increment हो रहा है? 2 से 4 2 से 4 तो 4 मैनस 2 2 Y में कितना increment हो रहा है? 1 को फंटा से जब हम इन है इंक्रीमेंट घरेंगे तो थैसे निध्य को सब्लों एक्स को स सब्सक्राइन नहीं मेक्टिकुर्न किया ओर फंट आconomy को ध्यान रखना है कि आप जी 91 कोड यूज में ले रहे हूं या फिर जी 90 कोड यूज में ले रहे हूं याद रखने का तरीका बताएं सर 90 के आगे वन आ रहे ना तो इस विल भी लाइक एज आई तो आई मतलब क्या हो जाएगा इंक्रिमेंटल पोजिशनिंग आई मतलब क्या हो जाएगा इंक्रिमेंटल पोजिशनिंग तो दूसरा आपने आप क्या हो जाएगा Absolute Positioning दूसरे आपने आप क्या हो जाएगा Absolute Positioning Now come to the next code That is your Z00 That is your Z00 G00 क्या होता है देखिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि Z00 code क्या होता है G00 code क्या होता है ठीक है जो next code है आपका वो है Z00 Z00 का मतलब है कि अगर आपके tool को machining करने के लिए किसी point पर पहुँचाना है अगर आपके tool को एक जगे से drilling हो गया दूसरे जगे drilling करने के लिए जल्दी से पहुँचाना है तो उस condition में हम use में लेते है code Z00 Say for example यहां drilling हो गया tool को बाहर निकाल दिया उसके बाद उसको next point पर पहुचाना है तो Z00 drilling की Z00 drilling की Z00 drilling की तो बिल्कुल आपको समझ आ चुका होगा It is used for the It is used for the rapid transfers It is used for the rapid transfers It is used for the बिल्कुल Rapid transfers के लिए use में आता है तो यह generally जो इसको हम use में लेते हैं अभी जैसे मैंने drilling का example दिया था PTP Point to point positioning के लिए किसके लिए Point to point positioning के लिए Say for example आपके पास आपके पास यह workplace है ठीक है यहां पर आपको एक hole drill करना है So this will be the hole और इसका मैंने coordinate दे रखा है 2,3 क्या दे रखा है 2,3 तो इसके उपर टूल जल्दी से लाने के लिए इसके उपर टूल जल्दी से लाने के लिए मैं क्या code apply करूँगा G00 X2 ठीक है आप apply कर सकते हैं आपका X2 Y3 end of block X2 Y3 end of block अगर आपको यह समझ नहीं आ रहा है तो आप ऐसा केजिए पहले आप चूज कीजिए कि आप increment लेना चाहते हो या absolute तो जब भी आपको यह PTP करना होगा तो आपको absolute ही लेना पड़ेगा क्योंकि आपको क्या पता आपका टूल कहा है टूल कहीं भी हो सकता है तो टूल को इस coordinate पर पहुंचाने के लिए मुझे absolute value लेने पड़ेगी तो absolute value कैसे लेंगे तो पहले में लूँगा आपका Z90 end of block उसके बाद में लूँगा Z00 Z00 X2 Y3 end of block X2 Y3 end of block तो 90 का मतलब है 90 का मतलब है कि आगे आने वाली जो भी coordinates होगी these will be the absolute coordinates these will be the absolute coordinates तो G0 करने से क्या हो जाएगा आपका टूल कहीं भी हो आपका टूल कहीं भी हो कहां जाएगा 2 and 3 पर आजाएगा कहां जाएगा 2 and 3 पर आजाएगा so this will be the G00 code next आपका Z92 Z92 G92 का मतलब होता है preset G92 का मतलब कहा होता है preset तो G92 का बारे में आपको इतना याद अखना है it is preset preset मतलब आपका टूल home पर पहुँच गया है कहां पहुँच गया है home पर पहुँच गया है ठीक है तो G91 से लेके 92 तक कोड होगे 90 से लेके 92 तक कोड होगे 90 वाला जो कोड होता है 90 वाला जो कोड होगा वो आपके absolute positioning के लिए होगा 91 वाला होगा वो आपके incremental positioning के लिए होगा और जो 92 वाला होगा वो होगा आपका preset क्या हो जाएगा preset home यानि सब कुछ मशीनिंग ओपरेशन हो चुका है लास्ट में इस code को apply कीजिए सब मशीनिंग ओपरेशन हो चुका है लास्ट में इस code को apply कीजिए ताकि आपका जो tool है वो preset हो जाए जहां उसको होना चीए machine में वहाँ चला जाए नहीं तो आपका tool वही रह जाएगा जहां पर आपने machine complete की थी तो machine complete करने के बाद tool को proper positioning देने के लिए उसको वापिस home में भेजने के लिए हम क्या करते हैं हम G92 code use में लेते हैं क्या use में लेते हैं G92 code हम use में लेते हैं तो I hope यहां तक आपको कोई problem नहीं आई होगी तो यह तीन code आप जल्दी जल्दी याद कर लीजे अब मैं आपको next code बताने वाला हूँ अब मैं आपको next code बताने वाला हूँ और देखिए वो code क्या है अब मैं आपको next code बताने वाला हूँ that is your Z01 that is your Z01 clear है G01 क्या होता है G01 होता है आपका linear interpolation Linear interpolation Linear interpolation का मतलब क्या है देखिए Linear interpolation का मतलब है कि एक point से दूसरे point के बीच में shortage distance से पहुँचना बिल्कुल एक straight line में move करना किस में move करना straight line में move करना say for example आपका एक point यहाँ है एक point यहाँ है ठीक है आपका एक point यहाँ है और एक point यहाँ है tool आपका यहाँ पर है इस tool को straight line में move करते वे आपको इस point तक पहुंचाना है say for example इसका इसका जो coordinate है वो 0,0 है और इसका जो coordinate है say for 5,5 है तो आपको tool को इस direction में move करवाने के लिए आपका tool अभी यहां पर है कहां पर है यहां पर इसको इस direction में move करवाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा G01 code use में लेना पड़ेगा क्या use में लेना पड़ेगा G01 code use में लेना पड़ेगा बिलकुल सर कोई problem वाली बात नहीं है इस direction में जो हम tool को move करवा रहे हैं, वो हम दो तरीके से move करवा सकते हैं, या तो हम absolute value की help से करवाएं, या हम increment value की help से करवाएं, ठीक है, तो चला हम इसको change करते हैं, तो थोड़ा और value आपका अच्छा आएगा तो आप इसको ले लिजे, यह है 2, this is 2, और यह कोमा है, suppose 4, और यह है आपका कोमा, 8, इसको आप ले लिजे, 10, क्या ले लिजे, 10 ले लिजे, अब ठीक है, अब इस question में आपको अच्छी feeling आने वादी है, देखी, अब आप use में लेते हो, say for example Z90 code, Z90 और आपको कहां पहुंचाना है, X, 8, Y, 10, end of block, end of block, देखी, बिल्कुल समझा आ गया, G90 मतलब absolute, G90 मतलब absolute, Z01 मतलब linear interpolation, linear interpolation, आपका टूल यहाँ पर है, इसको कहां पहुंचाना है, 8 और 10 पर, कहां पर 8 और 10 पर, तो 8, 10, end of block, अब इसको आप incremental की आपसे भी पहुंचा सकते हो, देखी, G91, G01, अब increment देखना है, X में कितना increment हुआ, 2, minus 8, 6, तो यहाँ हो जाएगा आपका X, 6, Y में कितना increment हुआ, Y minus 10, that is, Y में भी कितना हुआ, 6 यह तो हुआ, so that will be Y6, end of block, बिल्कुल समझा गया होगा, 90 यूज करोगे, तब तो आपको absolute coordinate यूज में लेना है, 91 जब आप यूज में लोगे, तो इन दोनों का difference लेना है, कि इन दोनों में increment कितना हुआ है, X में कितना increment हुआ है, 2 और 8, 6 हुआ है, और Y में कितना हुआ है, 4 और 10, 6 हुआ है, तो जब आप 91 यूज में लोगे, तो आपको मिलेगा increment, और जब आप 90 यूज में लोगे, तो आपको मिलेगा absolute, आपको क्या मिलेगा, absolute मिलेगा, तो इस तरीके से आप tool को, एक straight line में move करवा सकते हो, किस में move करवा सकते हो, तो आपका ये है method number 1, और ये है method number 2, method number 1 में हम क्या किया रहे हैं, absolute यूज में ले रहे हैं, increment यूज में ले रहे हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है, कि आपने G90 कोड एपलाई किया या 91, तो ध्यान रखना, most of the time आप G90 ही एपलाई करोगे, क्या एपलाई करोगे, G90 ही एपलाई करोगे, बिल्कुल क्लियर है, हाँ सर्थ बिल्कुल क्लियर है, अब मैं आने वाला हूँ, circular interpolation पर, किस पर? circular interpolation में, तो अब आपको पता चल गया होगा, कि circular interpolation में, क्या होता है, आपका tool, एक circular path में, move करता है, so next is your circular interpolation, अभी हमने कौन सा record पड़ा है, G01, उसके बाद आएगा, Z02, Z03, ठीक है, so पहले हम लेते हैं, Z02, क्या लेते हैं, Z02, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है, circular interpolation, इनका जो function होता है, वो आपको याद रखना है, Z02 का मतलब क्या है, circular interpolation, तो circular interpolation, यह किस direction में है, यह है clockwise direction में, किस direction में, clockwise direction में, clockwise direction में कैसा होगा, आप देखो, अब हमें suppose, टूल को एक circular arc में भेजना है, अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर coordinate देता हूँ, आपको टूल को यहाँ से यहाँ भेजना है, clockwise direction में, किस direction में, clockwise direction में, यहाँ के जो coordinate है, वो है, माइनस 2,0, और यहाँ का जो coordinate है, वो है आपका 0,2, वो कैया आपका 0,2 है, इसकी radius क्या हो जाएगी, बताएगे, इसकी radius हो जाएगी, आपके 2 के equal किसके equal हो जाएगी 2 के equal हो जाएगी बिल्कुल सही है कोई problem वाली बात नहीं है अब यह किस direction में जा रहा है clockwise direction में जा रहा है तो clockwise direction में जाने के लिए हम कौन सा code use मिलेंगे Z02 अब मैं यहाँ पर incremental नहीं लूँगा यहाँ पर मैं absolute ही लूँगा क्योंकि मुझे यहाँ पर absolute coordinate पता है तो जब आपको absolute coordinate पता हो तो उस condition में आप क्या करो उस condition में absolute ही लो जब आपको incremental पता हो तो incremental लो तो यहाँ पर जब मैंने आपको absolute coordinate दे रखें तो incremental की use करने की जुरूरत नहीं है तो by default आपको क्या use में लेना है यहाँ पर absolute ही लेना है तो देखिए कैसे लेंगे आपको लेना है Z02 initial condition पर tool यहाँ है final पर यहाँ बेजना है आपको ऐसे बेजना है tool तो tool अभी यहाँ पर है तो यहाँ से जब आप tool को यहाँ बेजोगे तो देखिए क्या code लगेगा Z02 उसके बाद आपको लगाना है X0Y2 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 radius कितनी है 2 end of block अब ध्यान रखने वाली क्या चीज़ है कभी भी कुछ students होते हैं जो ऐसे लिखते हैं X, comma, comma की जीए डैस लगा देते हैं Y-2 ध्यान रहे ऐसा हमें नहीं करना है क्योंकि जब आप यहाँ यह लगाऊगे ना तो इसका मतलब हो जाएगा minus इसका मतलब क्या हो जाएगा minus यहाँ जब आप ऐसे लगाऊगे इसका मतलब माइनस तो कभी भी बीच में डैस नहीं लगाना है अगर बीच में कुछ नहीं लिखा है उसका मतलब है plus अगर बीच में यह लिखा है ना तो उसका मतलब हो जाएगा minus तो जल्द बाजी में जल्द बाजी में यह बीच में minus नहीं लगाना है क्योंकि minus का भी एक meaning है जो आप dash लगाओगे वो minus treat किया जाएगा तो इसलिए तो ऐसे लिख रहा हूँ x, 0, y, 2, r, 2, end of block बीच में मैं dash नहीं लगा रहा हूँ तो आपको भी बीच में dash नहीं लगाना है it will be treated as a minus तो वो x minus 0 हो जाएगा मतलब minus 0 वैसे कुछ नहीं होता है 0 तो plus minus होता है लेकिन यहाँ effect आजाएगा y minus 2 पर चला जाएगा तो y minus 2 यहाँ जाएगा अब फिर वो क्या नहीं रहेगा clockwise नहीं रहेगा आप अगर ऐसे जाना चाहूँ ऐसे नहीं जाएगा फिर वो जाएगा ऐसे घूमके फिर वो देखिए कैसे जाएगा अगर आप minus use में लोगे तो वो ऐसे घूमके जाएगा ऐसे समझ रहोगे यहाँ चला जाएगा तो अगर आप minus लगाओगे तो path change हो जाएगा तो उसका आपको ध्यान रखना है जो गलती है आप कर सकती हो वो मेंने आपको बता दिया है यहाँ से आगया आपको गलती नहीं करनी है जी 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 टू क्या होगा आपका circular interpolation in which direction? clockwise direction Now come to the next quote that is your Z03 That is your Z03 ठीक हे? Z03 क्या होगा यह भी circular interpolation होगा Z03 क्या होगा It will be also circular interpolation circular interpolation लेकिन इन दोनों में difference क्या आएगा difference is about the direction so it will be in the anti-clockwise direction it will be in anti-clockwise direction तो अब देखिए minus वाला फंडा आप मैं आपको समझाता हूं minus वाला फंडा आप मैं आपको समझाता हूं देखिए initial position tool की यह है 0,2 ठीक है यह initial IP position आपको final position पहुचा नहीं है यहां पर minus 2,0 radius क्या होगी इसकी 2 होगी so this will be the final position अभी आपका टूल यहां पर है आपको इस direction में anti-clockwise direction में rotate करवाना है anti-clockwise direction में समझे न मेरे बात anti-clockwise direction में ऐसे rotate करवाना है तो उस condition में कौंसा code यूज मिलेंगे Z03 अब मैंने आपको बता रहा है by default हमें यहां क्या लेना है absolute ही लेना है क्योंकि यहां increment value नहीं दिए यहां value दे रखी absolute value क्या value दे रखी अब देखिए Z03 code के से apply करेंगे तूल आपका भी कहा है यहां पर anti-clockwise direction में से घुमेगा so Z03 X X में value क्या है minus 2 तो यहां गया ना X minus 2 और Y की value क्या है 0 X की value क्या है minus 2 और Y की value क्या है 0 end of block अगर आप radius देना चाहों दे दिजे radius 2 end of block तो आपको direction के according भी code यहां रखने पड़ेंगे direction शिरफ किसमें आ रही है सिरफ आपके आ रहे है यहां पर circular interpolation में एक जगे और direction आएगी कि जहां आप spindle को किस direction में rotate करना चाहते हो तो वह M course में आ जाएगा तो अभी Z code में सिरफ 2 और 3 में आपको direction में या रखना है पहला रखना है आपका clockwise दूसरा रखना है आपको anti-clockwise direction ऐसा कोश्म भी पूछा जा सकता है कि जी 02 का मतलब क्या है जी 01 का मतलब क्या है जी 90 का मतलब क्या है जी 91 का मतलब क्या है 92 का मतलब क्या है जी 04 का मतलब क्या है देखे तो अब मैं आ रहा हूं Z04 Z08 Z08 Hoगा It will be used for the acceleration Z09 It will be used for the acceleration Or retardation It will be used for the acceleration And it will be used for the retardation It will be used for the retardation So, G04 होगा आपका dwell के लिए G08 होगा आपका acceleration के लिए और G09 होगा आपका retardation के लिए किसके लिए? Retardation के लिए अब 9 के बाद जैसा नहीं है आपको 5, 6, 7 याद रखने है नहीं, वो exam में नहीं आएंगे ठीक है, जो exam में आएंगे हम वही याद रखेंगे ठीक है, तो आपके 4, 8 और 9 याद रखना है 4, 8 और 9 इसके बाद आ रहा है आपके 17, 18 and 19 ठीक है G17, G18, G19 इनका यूज़ होता है selection of the plane इनका यूज़ होता है selection of the plane तो ये, जो G17 होता है it will be used for XY plane selection it will be used for XY plane selection and this will be used for X, Z plane selection X, Z plane selection और तो ये वाला होगा, ये होगा Y, Z plane selection Y, Z plane selection तो ये 3 कोड भी आपको याद रखने ये 3 कोड भी आपको याद रखने xy के लिए कौन सा है, xz के लीए कौन सा है और yz के लिए कौन सा है yz के लिए कौन सा है now come to the another code 40, 41 and 42 ठीक है z 40 इन सभी code का आपने use करेंगे example में इन सभी code का अभी मैं use करके बताऊँगा कि इन code को आप कैसे use में लेते हो so now come to the z 40 z 41 z 42 Z40, Z41, Z42 Z40 का मतलब होता है Cutter Radius Compensation Cancelled Cutter Radius Compensation Cancelled तो जो आपका Z40 होगा देखे उसका क्या use होगा जो आपका Z40 होगा उसका देखे Z40 का मतलब होगा Cutter Radius Compensation Cancelled Cutter Radius Compensation Cancelled यह use करके मैं बताऊंगा इसका use हम कहा करते है Z40, Z41 और Z42 यह तीनों ही Cutter Radius से related होते है जो आपका Z41 होता है It will be Cutter Radius Compensation in left side Z42 होता है That will be Cutter Radius Compensation in right side तो देखे, Z41 के बारे में आपको क्या यादक ना है It will be used for the Cutter Radius Compensation In which direction? Left यह होता है Cutter Radius Compensation यह किस direction में होता है? Right direction में ठीक है So Cutter Radius Compensation left direction Cutter Radius Compensation right direction तो यह चीज आपको यादक नहीं है यहाँ पर देखे, थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि Cancel होने के लिए 43 नहीं आ रहा है Cancel आपका 40 पर ही हो रहा है तो यह चीज आपको यादक नहीं है 40 पर Cancel हो जाएगा 41 पर left direction में होगा और 42 पर right side में होगा ठीक है, तो पहले left, right पहले क्या होगा left, right तो आप यह से याद रख सकते हो left, right, left तो पहले left, फिर right लेकिन यह ध्यान रखना है कि 40 पर क्या करना पड़ेगा हमें Cancel करना पड़ेगा 40 अगर हम code दे देते हैं उसका मतलब है जो हमने cutter radius के लिए compensation प्रोवाइड किया है it will be cancelled बहुत easy question आएगा cutter radius compensation से ठीक है, तो यह code तिनों आपको याद रखने 40, 41 and 42 40, 41 and 42 इसके बाद आता है आपके 70 and 71 इसके बाद किया आता है आपके 70 and 71 तो जो 70 होता है, it will be used for the dimensioning in mat, आपने inches unit में, ठीक है, जो आपका 70 होगा, it will be in the inches unit and 71 will be in the metric unit, ठीक है, so G 70, G71, it is used for the dimensioning, so it will be used in dimensioning, dimensioning in inches, dimensioning in inches, ठीक है, जो 71 होगा, it will be dimensioning it will be dimensioning in metric units it will be dimensioning in metric units and metric system и МКС system, ММ वала ठीक है, so inch system और metric system, तो यह आपको यादब आतना है जी 70 होगा, बहुए दैने इन इनचास और जो आपका 71 होगा, it will be dimensioning in metric units, dimensioning in metric unit, तो यह code आपको यादबने है यह code क्या रखने हैं आपको याद रखने है now come to the another code that is 80, 81, 82, 83 80, 81, 82, 83 तो यहाँ 4 code है G codes में G80, G81, G82, G83 देखिए जो आपका G80 code है it will be used for the canned cycle cancelled मतलब canned cycle जो आप use में ले रहे थे उसको cancel करने के लिए आपको use में लेना है code G80 उसको cancel करने के लिए आपको use में लेना है code G80 अब जो G81 है वो भी canned cycle से canned cycle for drilling canned cycle for drilling operation canned cycle for drilling operation तो यह आपको G81 code यहां दखना है कि drilling operation के लिए जो canned cycle का जो code होता है that will be Z81 उसके बाद G82 भी canned cycle है canned cycle for counter boring for counter boring और जी 83 है it will be also for the canned cycle it will be used for the canned cycle और यह canned cycle for deep hole drilling for deep hole drilling और है तो यहां देख रहे होंगे कि whole making operation है और whole making operation में हम क्या कर रहेए canned cycle का use कर रहे हैं क्या युझ कर रहे हैं can cycle का use कर रहें sir whole making operation हम क्यों कर रहे हैं देखिए अगर आपके पास कोई ऐसा object है क्या है ऐसा object है तो उसमें आपको number of holes करने 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो देखे command कैसे देंगे सबसे पहले हम क्या करते हैं जो बिल्कुल simple तरीके से हम tool को इसके उपर लाएंगे drilling करेंगे, बाहर निकालेंगे फिर नीचे ले जाएंगे drilling करेंगे, बाहर निकालेंगे फिर नीचे ले जाएंगे drilling करेंगे, बाहर निकालेंगे तो जो भी हम operation करेंगे उसके लिए specified code देना पड़ेगा उसके लिए specified block देना पड़ेगा set of instruction देना पड़ेगा तो जितने ज़्यादा instruction होगे न उतना ज्यादा memory का consumption होगा उतनी ज्यादा memory का यूज होगा तो हम चाते हैं कि जो आपका प्रोग्राम हो वो छोटे से छोटा प्रोग्राम हो तो जहां भी आपके यहाँ पर यहां पर यहां पर यहां करेंगा यहां पर बेंट के इसको करेगा मनें दे ठाइए है इस तो यह जो दो कमांड है ना इसको यह क्या करेगा कोपी करेगा अंदर गया बाहर आया अब हम कमांड देंगे सिरफ पॉइंट की यहां जाओ यहां जाओ यहां जाओ यहां जाओ तो जब यह नीचे नीचे ऐसे जाएगा ना यहां पर वही कमांड लेगा जो कमांड इसने य हो जाएंगे और सेट फिस्रफिंट कम होने के कार्ण क्या होगा में मोड़ी से वह जाएगी में मोरी जो आप युज में ले रहे हो क्या हो जाएगी कम हो जाएगी तो इस ओल जी है इतने ही आपको जी को स्याद रखने तो यह आई हो यह आपको आपको बिल्कुल समझ आच चुकी होगी कि G-Codes आपको कौन-कौन से याद अखना है, अब मैं आने वाला हूँ M-Codes पर, किस पर? M-Codes पर, M-Codes क्या-क्या होते हैं, M-Codes का जो function होता है, मिसेलनेस function होता है, spindle को on करना, off करना, कुलेंट को on करना, off करना, spindle को rotate करें, वो clockwise direction में rotate करना, anti-clockwise direction में rotate करना, program को off करना, या फिर stop करना, so now come to the M-Codes, कि M-Codes क्या-क्या होते हैं, उनको आपको याद अखना है, M-Codes, तो M-Codes जो हम start करेंगे, वो 2 से start करेंगे, M-02, M-03, M-04, M-05, ठीक है, तो पहले हम बात करते हैं M-02 की, M-02 क्या होता है, आपका program stop, आपने जो program दिया है, उसको stop करने के लिए last में spindle को preset करने के बाद, last में program को stop करने के लिए आप use में लोगे M-02 code, M-02 code, फिर उसके बाद आता है 3, 4 and 5, क्या आता है, 3, 4 and 5, 3, 4, 4 का use होता है, आपके spindle को on करने के लिए, it will be used for spindle on, it is also used for spindle on, यह होता है आपका clockwise direction में, और यह होता है आपका counter clockwise direction में, उपरवाला होगा clockwise direction में और नीचे वाला होगा counter clockwise जयानी anti clockwise direction में, तो M-05 का आप मुझे खुद बताएंगे क्या होगा, spindle stop, spindle stop, तो M-02, 3, 4, 5, M-02, 2 का use क्या होता है, program को stop करने के लिए, 3 का use होता है, spindle को on करने के लिए, किस को on करने के लिए, spindle को on करने के लिए लेकिन किस direction में clock wide direction में M04 का use का होता है spindle को on करने के लिए लेकिन किस direction में counter clock wide direction में M05 का use क्या होता है spindle को stop करने के लिए किस को spindle को stop करने के लिए now come to the next point next आता है आपके M06 M06 7, 8, 9, 10, 11 M06 M07 और 8, 7 में होंगे और उसके बाद 9, 10, 11 M06 M07 या फिर M08 फिर M09 M0 M10 और M11 M11 ठीक है तो जो आपका ये M06 code use में होगा that will be used for the tool change or tool selection that will be used for the tool change या आपको या दखना पढ़ेगा friends tool change और tool selection tool change और tool selection tool change और tool selection ये जो M07 और ये जो 8 code होगा it will be coolant on it will be coolant on तो ये किसके लिए होगा M09 coolant off किसके लिए coolant off के लिए 10 होगा आपका clamp on तो 11 किसके लिए होगा clamp off के लिए clamping को off करने के लिए तो यहां द्यान रखना 7 और 8 7 और 8 एक साथ आ रहे हैं और 7 और 8 में हम क्या करें coolant को on कर रहे हैं coolant को क्या कर रहे हैं कर रहे हैं और 9 में क्या कर रहे हैं coolant को off कर रहे है 9 में क्या कर रहे है coolant को off कर रहे है 10 में क्या कर रहे है clamp को on कर रहे है 10 में क्या कर रहे है clamp को on कर रहे है और 11 में क्या कर रहे है clamp को off कर रहे है So this is all your M-quotes This is all your M-quotes अब मैं आपको कुछ small-small-small Quotes बताना चाहता हूँ जो कि देखने से ही आपको बता चल जाएगा उसका मतलब क्या है ठीके, अब मैं सबसे पहले आपको Quote बताता हूँ T T का मतलब क्या होगा, tool selection कि आपको कौन सा tool select करना है T का मतलब क्या होगा, आपको कौन सा tool select करना है Say for example, T1, T2, T3 Number of tools will be there T5, T6, आपने position कर रखा होगा कि 1 number में tool ये है 2 number में tool ये है 3 number में tool ये है 4 number में tool ये है ठीके, उसके बाद आता है आपके S उसके बाद क्या आता है, आपके S S मतलब होता है, आपके spindle speed S मतलब क्या होता है, आपके spindle speed क्या spindle की speed कितनी दे रहे हो Say for example, S500 तो इसका मतलब क्या होगा, S500 मतलब होगा जो आपकी spindle है, वो 500 revolution per minute पे rotate करेगी 500 revolution per minute पे क्या करेगी, rotate करेगी So this will be T, this will be S R मतलब क्या होता है R मतलब होता है Radius R मतलब क्या होता है Radius होता है कि आपने Radius कितनी provide की है T मतलब tool S मतलब spindle R मतलब radius R मतलब radius N मतलब होता है sequence number N मतलब क्या होता है sequence number So N is the sequence number What is N? N is the sequence number बिल्कुल सही कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और क्या प्रोवाइट कर सकते हैं अब बताइए मुझे एस का मतलब क्या होगा एश वाइज जैड होता है आपका coordinates यह तो हम अभी यूज यह कर चुके हैं XYZ मतलब क्या होता है coordinates बिल्कुल सही है ठीक है अब अगर हम बात करते हैं EOB जो में लिक रहाता है उसका मतलब है end of block उसका मतलब क्या होता है end of block end of that instruction जो instruction हमने दिया था coding में एक line में उसका instruction को रोकने के लिए कि वहीं तक instruction है वहीं तक आपके instruction है उसके लिए हम यूज में लेते हैं end of block कि आपका जो set of instruction है यह कहां तक है आपको set of instruction कहां तक है उसके लिए हम यूज में लेते हैं end of block उसके लिए मैं क्या यूज में लेते हैं, end of blog यूज में लेते हैं, तो I hope, यहां तक आपको चीज़े सारी clear हो चुकी होगी, यहां तक आपको सारी चीज़े clear हो चुकी होगी, यह तो बहुत easy है, इसमें तो आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, T for the tool selection, कि कौन से नमबर का, कौन से नमबर का आपको tool चाहिए, S for the spindle speed, S500, S200, S100, S मतलब होता है spindle, S मतलब ही होता है speed, तो this will be spindle speed, R मतलब क्या होगा, radius, N मतलब, sequence number, F मतलब, fade, XYZ मतलब, coordinate, UB मतलब, end of blog, UB मतलब, end of blog, कि जो आपका set of instruction था, एक blog में वो complete हो चुका है,